सबसे पहले तो इस पगड़ी के लिए इस मान सम्मान के लिए आप सबका बहुत बहुत दन्यवादी मैं जिस परिवार से आता हूँ, जिस खांदान से आता हूँ, जिस पीड़ी से आता हूँ, उसमें पगड़ी के लिए फिर जान देते हैं लोग अगर किसी ने सर पे पगड़ी रख दी मतलब जिम्मेदारी दे दी तो आज आपने सर पे पगड़ी रख दी है तब बदलाव की जिम्मेदारी हमारी है एक बार जोरदार नारा लगा के बताएं कि सब यहीं हैं कि कहीं चले गए हैं आज प्रांगतीच के इस मैदान में उपस्तेत सभी भायों बेनों, मच पर उपस्तेत आमादियू पार्टी की जिले की पूरी लिडर्शिप और साथ साथ आमादियू पार्टी के सीनियर लिडर और आप सब के लाडले टीवी पत्र का पाई सुदान गडवी जी, इतनी शांदार गुजराती में आपके बीच अपनी बात रखे गए हैं, इतनी शांदार तो यहीं गुजराती, तो इतनी शांदार गुजराती बोलते हुए रखे गए हैं, मैं थोड़ा गरीब महसूस कर रहा हूँ अपने आपको, क्योंकि पूरा फोटोग्राफ ज़रा ठीक से डिखा दें पूरा ठीक से अच्छे से लोगों को कितने लोग यहां रात को 9 बजे तक अरविंद केजरिवाल जी के सिपाहियों को सुनने के लिए खड़े हैं बैठे हैं बेहने बैठी हैं यह इसलिए जरूरी है कि यह फोटोग्राफ दिल्ली पहुंचें तो दिल्ली में बैठी हुई भाजपा की थोड़ी धड़कन और बढ़े और थोड़ी सी और धड़कन बढ़े तो अपने CBI वालों को कहें कि यह मनीज सी सौधिया को खुला क्यों छोड़ रखा है इसको अंदर करें और वो कहें कि CBI वालों इसको जूटे केस में अंदर करो तो उसके बाद में गुजरात के लुआने वाले को जेल में डालने चले हो यह यहीं जाके पूरा होगा यहीं जाके रुकेगा यह सिल्सला यह परिवर्तन का सिल्सला है हर तरफ से आवाज उठीए गुज्रात में अब तो बस परिवर्तन चाहिए अब तो बस परवर्तन चाहिए अब तो बस बदलाव चाहि मुख्य मंत्री बदल दिये नेता बदल दिये लेकिन जो नहीं बदला वो है हमारे स्कूल नहीं बदले हमारे अस्पतार नहीं बदले हमारे बिजली के बिल महेंगे होते चले गए पेपर फूटना नहीं बदला रोजगार नहीं मिले महेंगाई का आलम नहीं बदला बदले तो क्या केवल मुख्य मंत्री बदल गए और मंत्री बदल गए लेकिन जब से जब से आप लोगों ने सोचा है कि इस बार तो परिवर्तन करना है तो भारतिय जंता पार्टी परिवर्तन की चक्की चला रही है तेजी से कितनी बार मुख्य मंत्री बदल दे आप यहां पे इन बीजेपी के इतिहास में इन्हों ने तीन बार मुख्यमंत्री बदला कभी गुजरात में क्यों बदलना पड़ा सिर्फ इसले बदलना पड़ा कि प्रांगतीज के भाई बेन अब क्याने लगें कि हमें तो केजरीवाल जैसे स्कूल चाहिए जैसे केजरिवाल बनवाते हैं वो केजरिवाल से नहीं डरते वो केजरिवाल के बनाय हुए स्कूलों से डरते हैं उनको लगता है कि अगर केजरिवाल जैसे स्कूल गुजरात की जनता ने ठान लिये तो जारू पे बटन दवाएंगे और फिर स्कूल तो बन जाएंगे वो इस बास से ड़ते हैं कि अगर जन्ता ने ठान लिया तो जैसे अस्पताल केजरिवाल जी ने दिल्ली में बनवाए हैं और अब पंजाब में मान साथ बनवा रहे हैं बगवन्त मान जी वैसे बनने लगेंगे यहां पर इसलिए वो सोच रहे हैं कि मुख्य मंत्री बदल दो फिर मंत्री बदल दो अब हमें मंत्री और मुख्य मंत्री बदलने की बात नहीं करने हैं हमको तो बात करने हैं स्कूल बदलो अस्पताल बदलो ये जो रोज पेपर लीक होता रहता है पेपर फूड़ता रहता है इस परमपरा को बदलो ये धंडे बाज जो घुले घूमते रहते हैं पेपर फूड़ने वाले इनको बदलो यह जो महेंगाई बढ़ती जा रही है बढ़ती जा रही है और महेंगाई को रोकनी की जगह है हमारे दूद पर भी टेक्स लगा देते हो हम अपनी माता बेने अपने बाई सब किसान सब लोग मिलके थोड़ा थोड़ा दूद करिते हैं अपने बच्चों को पिलाने के लिए और एक गिलास दूद पर आपको पता है कितना टेक्स लगता है अगर घर में दो बच्चे हैं तो दो रुपे का टेक्स दे रहे हो रोजाना ये मसोचना अभी जो इशुदान भाई भोलके गए न कि सारे सरकारी स्कूल पांस साल में ठीक करा देंगे आप केजरी वाल को एक मौका दो सारे सरकारी स्कूल ठीक करा देंगे केजरी वाल को मौका दो महला क्लिनिक खोल देंगे महले गाउं गाउं में केजरी वाल को मौका दो हर महिला को एक हजार रुपए महिना सम्मान राशी मिलने लगेगी केजरी वाल को मौका दो 10 लाख नोकरिया सरकार देगी केजरी वाल को मौका दो और जब तक नोकरिया नहीं देगी 3000 रुपए का बेरोजगारी बत्ता हर एक नौजवान को मिलेगा केजरी वाल को मौका दो ये जो अभी सुधान भाई बोड़ के गए ये बीजेपी वाले मजाग उढ़ाते हैं कि केजरिवाल जी तो फ्री की रेवड़ी बाठते हैं इतना पैसा कहां से आएगा दिल्ली का उधारन उठाके देख लो और दिल्ली छोड़ दो अपने घर का उधारन उठाके देख लो सुबह जब सो के उठते हो ब्रश करने जाते हो ना बात्रूम में करते हो ना उस ब्रश की वो जो पेस्ट होता है उस पेस्ट की कीमत उठाके देख ले ना अगर 50 रुपे का वो पेस्ट है तो उसमें कम से कम 5 रुपे, 6 रुपे टेक्स दे के लेके आये हो वहां से आएगा यह पैसा और कहां से आएगा इनके पिताजी के घर से थोड़ी आएगा जन्ता का पैसा है पेस्ट करने के बाद नहाने जाते हो साबुन की टिक्की यूज़ करते हो 20 रुपे की साबुन की टिक्की पे कम से कम 4 रुपे का टेक्स दे के आते हो वहां से आएगा यह पैसा अपने बच्चों के लिए ब्रेड घरीद के लाते हो बिस्किट घरीद के लाते हो टॉफी घरीद के लाते हो चॉकलेट खरेद के लाते हो, कपड़े खरीद के लाते हो, उस पर टेक्स दे के आथे हो, अब फित घर में जाओगे, बिजली का बन जलाते हो, बिजली के लेट מेर एक रुपई की बिजली जलाते में तो 10 पैसा टेक्स भी देते हो, कि 20 पैसा टेक्स भी देते हो और ये मत सोचना कि मनीश सुधिया कह गया था कि बिजली पर भी टेक्स देते हो इसके लाइक बंद कर देते हैं सरकार को कर नहीं पाओगे क्योंकि बिजली का सुच बंद कर दोगे तो पंखा तो चलाओगे जब तक सर पर पंखा चलता रहेगा टेक्स देते रहोगे सरकार को और फिर कोई बीजेपी वाला आएगा कहेगा जनता को फ्री की रेवडी नहीं देनी चाहिए तो इस बार पूछ लेना कि टूथ पेस्ट से लेकर साबुन से लेकर बिजली पानी दूद सब चीज में टेक्स दिया है वो पैसा लेकर कहां जा रहे हो ये बताओ उससे लेकर आओ हमारे लिए अच्छे स्कूल उससे लेकर लिए हमारे लिए अस्पताल दिल्ली में भी लोग यही कहते थे साथ सार पहले सरकार बनी वहां पे लोग कहते थे पैसा कहां से लाओगे बड़ी बड़ी बातें कर रहे हो इस्कूल बनवा देंगे हस्पताल बनवा देंगे पैसा कहां से लाओगे इमानदारी से काम करना शुरू किया यही पैसा जो इकठा होता है न जो मैंने बताया ये सारा पैसा इमानदारी से इकठा करना शुरू किया पेले 30,000 करोड रुपे इकठा होता था अब 55,000 करोड रुपे इकठा होता है दिली में टेक्स नहीं बढ़ाया टेक्स कम किया इमानदारी से इकठा किया चोरी रोख दी चोरी रोख दी पैसा ठोगो गया और ये जो अभी बता रहे है देशुदान भाई सड़क खा गए नाली खा गए पानी पी गए ये सारा पैसा बचाया हूँ आपे और आज दिल्ली सरकार यहां तो गुजरात में कहते हैं न बाजपा वाले डबल इंजन की सरकार है डबल इंजन की सरकार है ये डबल इंजन की सरकार और कार कुछ नहीं है ये डबल चोरी करने वाली सरकार है डबल इंजन की सरकार का मतलब है दुगने गती से काम करना चाहिए दुगने गती से स्कूल बनवाने चाहिए थे नहीं किये, दोगने गती से चोरी करते हैं यहां तो पैसा जादे आना चाहिए था लेकिन गुजरात सहित, पूरे देश का हर एक राज्य करजे में डुवारखा इन लोगोंने केवल और केवल दिल्ली सरकार ऐसी सरकार है जो जनता के उपर कोई टेक्स नहीं बढ़ाती और फिर भी फाइदे में चल रही है जादा पैसा रहता है सरकार के पास में वहां से आता है तो आज मैं आपके बीच में यही कहना आया हूँ कि मेहनत करके जो इशुदान भाई ने जितने बातें की यह अर्विंद केजरिवाई जी की गारेंटी है बदलाव के लिए इनके बारे में बात करना सूर कर दीजिए बदलाव इस चीज का नहीं कि नेता बदलने और मंत्री बदलने बलकि स्कूल बदलने अस्पताल बदलने रोजगार बदलना है पेपर लूट रोकना है महंगाई को रोकना है और नेता अमीर होती रहे नेता अमीर होते रहे और जनता गरीब होती रहे इस परंपरा को रोकना है यह इसके लिए बदलाव चाहिए और इस परिवर्तन के साथ साथ जब से आपने मूर बनाया है मैंने आपको बताया, जब से मूड बनाया है, भारतिय जन्ता पार्टी के मेता ये नहीं कहते हैं, आपके लिए स्कूल बनवा देंगे, वो कहते हैं केजरिवाल खराब है, केजरिवाल जी कहते हैं, आपके लिए स्कूल बनवाएंगे, ये केजरिवाल को गाली देने लगते केजरिवाल जी कहते हैं हम अस्पताल बनवाएंगे ये केजरिवाल को गाली देने लगते हैं केजरिवाल जी आके कहते हैं मैं पेपर फूट रोत वा दूँगा पेपर फूट रहना बंदो जाएगा ये केजरिवाल जी को गाली देने लगते हैं अब इन गाली पार्टी हों को छोड़ दो, अब स्कूल बनाने वाली एस्पिताल बनाने वाली पार्टी लेकर आओ, पहली बार आप लोग देख रहे हो हमिश्रा जी को कब से जानते हो, 27 साल से तो बीजेपी को देख रहे हो, कभी आपने देखा कि हमिश्रा जी का कोई पढ़े, एक स्कूल में फोटो खिचवाया, मित्रो मैं भी स्कूल बन वारा हूँ, अभी तो केजरिवाल जी की राजनीती के पहर पढ़े हैं, जिस दिन जनता ने केजरिवाल जी को वोट डाल दिये, केजरिवाल जी को मौका दिया, इसकूल में भरती करवालेंगे मिश् करने के लिए दोचाय भेजे होंगे, आप लोग देख लेना, अमिश्या जी को आपने कभी स्कूल में जाके कोई उधगातन करते हुए, कोई कमरा खोलते हुए, कोई बोड़ खोलते हुए देखा, नहीं देखा होगा, लेकिन केजरिवाल जी के डर से पहली बार अमिश्य सहाजी स्कूल गए, और वहाँ पे फोटो खिचवाया, और सोचल मीडिया पे डाला, लेकिन दुरभागे देखिये, बच्चे ही नहीं थे वहाँते हैं, तो ये राजनीती बदलने की ताकत के जरिवाल जी में है, का आज स्कूलों पे बात होने लगी है, आज अस्पतालो के खिलाब इतने जूट बोलेंगे, इतने जूट बोलेंगे, कि इनका जबान तक जाएगी लेकिन ये ठकेंगे, पर आप चिंता मत करना, सच्चाई से लड़ रहे हैं, इमानदारी से लड़ रहे हैं, रोज दीवी पे इनके जूट को देखते रहे हैं, बटन जारू पे इनका चरहां की दावाना, आप सौसा लोग जोडते रहे हैं, रोज जोड़ते रहे हैं, हर जोड़ा हुआ आदमी आपके बच्चे के स्कूल के लिए जुड़ेगां, हर जोड़ा हुआ आदमी आपके बहनों, हमारी बहनों की जेम में 1800 महीना डालने के लिए, से आते हैं यह सी सरकार है आज बातिय जंतापा्रिके इनको इतनी दों है ऩो कि पर पर जों के लिए लड़ते हैं उनकों पूरी सब्सक्राइइब देते तरह-रह के बहाणे बनाते के जिर्वाद जी ने कहा है कि एक-एक करमचारी को जिसको जितना हक है उसकी पूरी तंखा दिजाएगी सरकार आने के पादि किसी के साथ अन्यायनियों होने दिया जाएगा पुलिस वानों से लेके DTC करमचार यहां के बसके करमचारियों तक सब को पुरी तंखा दी जाएगी बस आप से एक ही विंती है कि आप मंत्री वंत्री बदनने वाले इनके धासों में छोड़ देना बस इस बार तो स्कूल के लिए परिवर्तन लाना है और केजरिवाल जी को एक मौका देखे देख बारेन मता की बहुत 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 नहीं बाद